किसी महिला के अगर राइट साइड में क्लीनिंग हो रही है तो वो उसके हस्बैंड को इम्पैक्ट कर रहा है, हस्बैंड या हस्बैंड की फैमिली मेंबर्स को। अगर लेफ्ट साइड पे हो रहा है तो वो उस फीमेल के जो मदर साइड है या उसके जो पेरेंट्स की साइड है वहां पर उसका इम्पैक्ट हो रहा है। तो हमारा एक एक ऑब्जर्वेशन जितना माइन्यूट होगा, क्योंकि पितृपक्ष में क्या होता है ना, हमारे जितने भी एंसेस्टर्स हैं, फैमिलीज हैं, वो रिलीज होते हैं सबसे पहले, या जितने भी हमसे डायरेक्टली इनडायरेक्टली कनेक्टेड होते हैं, क्योंकि हम कोई डेलिबरेट एफर्ट नहीं करते किसी भी चीज को करने। जैसे मेरा तो फिक्स्ड है कि मैं हर पितृपक्ष में जेनरिक मतलब ज्ञात अज्ञात का मैं पिंडदान करता ही करता हूँ, एक दिन करता हूँ जब मेरे घर में कोई श्राद्ध। तो इस प्रोसेस को अगर परस्यू करना होता है Healing के तौर पे, तो ये जो कोई भी जाने अनजाने में हमसे कनेक्ट होते हैं वो, वो मुक्त हो। कोई एक ऐसा पार्ट ऐसा नहीं हो कि जो हम कोई काम करें और वो हमारे को कोई हेडेक आ जाए। जैसे तो मतलब छोटी से छोटी चीज का एनर्जी कंट्रीब्यूशन कितना ज्यादा है हम उसको नहीं समझ सकते।
हम्म।
तो इसलिए बेस्ट पार्ट ये होता है कि, और ये मेरा मतलब मैं Healing में तो अब आया हूँ, ये मैंने पिंडदान वाला जो कर्म करा ये पहली बार 2006 में करा था। पहली नारायण बलि भी मैंने 2006 में करी थी, उससे पहले कभी किसी का नहीं करा था। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये, और इस मैं जब भी कुछ करता मेरे को कोई ना कोई चीज में एक बड़ा अच्छा सा वो आता, तो मुझे पता चला कि नहीं ये इनमें इन चीजों को करने से कुछ नेगेटिव तो नहीं होता है। अदरवाइज लोग तो बहुत जल्दी वहम पालते हैं किसी भी चीज का कि हम ये कर रहे हैं तो हमारे साथ कहीं ये खराब ना हो जाए, वो ना हो जाए। तो मेरे को कभी इस बात से परेशानी नहीं होती है, कहीं होती है तो कोई ना कोई आके मेरे को प्रॉब्लम से बाहर कर देता है। सातवां अध्याय ये 2006 से भी ज्यादा पुराना है। सातवां अध्याय में गंगा जी में खड़े होकर दो-दो घंटे पाठ करता था। एंड ये है I think 99 के आसपास की बात होगी या मे बी बिफोर। तो वो मेरा पार्ट काफी लंबे समय, एक मैं अगस्त उदय, जब तारा अगस्त तारा मैंने ग्रुप में भी शेयर करा था, तो अगस्त तारा जब उदय होता था तब उसको अर्घ देता था। ये भी मैं नाइनटीज से कर रहा हूँ, क्योंकि उस टाइम पर मैंने वो एक बृहद संहिता करके जो है, एक एस्ट्रोलॉजी की बुक थी, वाराही संहिता नहीं, बृहद संहिता ही थी शायद ना,
कुकुर संहिता।
हाँ, व्रत संहिता वाराही।
वाराही संहिता ही थी, राइट। तो उसके अंदर जो है ये डिस्क्रिप्शन था कि अगस्त ऋषि जो है उनका जो तारा जो है वो 29 अगस्त को उदय होता है।
तो मैंने वो नाइन्टीज से करना शुरू करा और उसके बाद जब मैंने शादी करी तो मैंने उनतीस अगस्त को ही शादी करी कि मैंने कहा ये ये रिचुअल जो है मेरे साथ लाइफ लॉन्ग कनेक्टेड रहे, क्योंकि अगस्त तारे के साथ में ये कहा जाता था कि जो भी व्यक्ति अगस्त के तारा उदय के समय पर उसको अर्घ देता है, वो अगर साधारण व्यक्ति है तो असाधारण व्यक्ति बनता है। तो मैं बन गया। जो किताब में लिखा था बिल्कुल वैसे हुआ, लेकिन वो कितनी बार करने से होगा वो एक अलग बात है। तो मतलब एक एक चीज को करने के तौर पे हमारे यहाँ टेक्स्ट बुक में कहीं कुछ गलत नहीं लिखा है, सब कुछ बिल्कुल एक्यूरेट है, बट उसके लिए उतना उसको टाइम देना पड़ता है। और अच्छा, दूसरा रीजन ये था कि मेरे गुरुजी खुद वशिष्ठ आश्रम में रहते थे, तो वशिष्ठ वशिष्ठ जी के सगे भाई जो थे वो अगस्त ऋषि थे। तो हम बचपन से, मतलब I was hardly ten और ट्वेल्व ईयर्स जब मैं पहली बार गुरुजी के आश्रम में गया था, तो वहाँ से हमें वशिष्ठ जी के बारे में पता चला, वशिष्ठ जी से अगस्त ऋषि के बारे में पता चला, ऐसे करके मतलब वो डॉट्स कनेक्ट हुए। तो जब पहली बार मुझे अगस्त तारा उदय के बारे में पता चला तो मुझे ऐसा अपनापन सा लग रहा था कि ये तो, और अगस्त ऋषि की पत्नी का नाम था लोपामुद्रा। लोपामुद्रा जो है उसको आप क्या कहेंगे, लोप हो चुका मुद्रा विज्ञान। तो जो हमारी साइन लैंग्वेज है, जितने भी लोग मुद्राएँ बताते हैं, वो वहाँ पर वो चीज की नॉलेज ही नहीं है। तो वो जब मैंने, जब बहुत साल हो गए तब मुझे एक दिन पता चला कि इसके जो कौन सी फिंगर में कौन सा एलिमेंट है, वो बाद में पता चला। सो there I realise कि ये पूरा पार्ट जो है इसके अंदर जितने एस्पेक्ट्स हैं वो बहुत फिनोमिनल है। फिर अगस्त ऋषि ने ही लक्ष्मी जी पे रिसर्च करी थी। आप देखिए डॉट्स कैसे कनेक्ट होते हैं। मेरे को लक्ष्मी जी का बीज मंत्र अब पता चला, मतलब पिछले तीन चार साल के अंदर, इससे पहले नहीं पता था। जब मैंने पहली बार सविता शर्मा जी के साथ में डिस्कशन करा था, मुझे उस टाइम के आसपास जो है, मतलब अट्ठारह उन्नीस बीस के बीच की बात है कि जो लक्ष्मी जी का बीज मंत्र पता चला और सबके हिसाब से। बट लक्ष्मी जी पे सबसे पहली रिसर्च जो थी वो अगस्त ऋषि ने करी थी। ठीक है, अब मैंने अगस्त तारा उदय के मतलब मैंने 91 में ट्वेल्थ करी थी, I think 93 94 में मैंने एस्ट्रोलॉजी में वो पढ़ रहा था कोई बुक में, तो इसको करा था। तो वो अगस्त तारा उदय में लगातार जल चढ़ाता रहा और प्रॉपर विधि विधान से करता था। फिर मैंने कहा कि ये, और उसमें क्या लिखा हुआ था, अगर साधारण व्यक्ति है तो असाधारण व्यक्ति बनता है, राजा है तो चक्रवर्ती सम्राट बनता है, किसी जाति का है तो उस जाति के अंदर विद्वान बनता है, ब्राह्मण है तो ऋषि बनता है। हर जगह एक एक्सेप्शनल क्वालिटी जो है वो उसके अंदर इम्बाइब होती है जब वो व्यक्ति अगस्त ऋषि को अर्घ देता है।
तो ऐसे वो उनतीस अगस्त को बाय डिफॉल्ट वो पड़ता है। कभी कभार वो लीप ईयर की वजह से चेंज हो जाती है डेट, कि वो अगस्त की बजाय सितंबर में आता है, बट मोर और लेस वो ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को ही तारा उदय होता है। तो ऐसे कर
तो सर आपने शेयर उसमें तो ग्रुप में नहीं किया था कि दे देना चाहिए था, हम भी दे देते।
मैंने करा था। आप आप आपको ध्यान नहीं होगा, आप व्हाट्सएप जो ये वर्कशॉप वाला ग्रुप है उस पर सिर्फ हिंदी में अगस्त लिखिएगा, अगस्त तारा उदय की मैंने वो डेट और डिटेल दोनों डाली थी, और मैं अब से नहीं पिछले चार साल से लगातार डाल रहा हूँ। कभी ध्यान नहीं गया हो क्योंकि मैं इतनी सारी चीजें डालता रहता हूँ, इस वजह से कभी ध्यान मिस हो जाए वो एक अलग बात है। बट मेरा कहने का ऑब्जेक्टिव ये है कि चीजों को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होने के लिए उसको एक डिवाइन सपोर्ट चाहिए होती है। तो मैं आज जिन भी मंत्रों में, जिन भी चीजों में कुछ भी कर पा रहा हूँ, तो वो बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एस्पेक्ट है। बट ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एस्पेक्ट मेरे भीतर कैसे आया, मैं वो शेयर कर रहा हूँ आपके साथ में। इसमें मेरा कोई रोल नहीं है, ये या तो मेरे गुरुजी की वजह से है, या फिर वो जो ये अगस्त का तारा उदय है उसकी वजह से है।
बिल्कुल। डिवाइन ब्लेसिंग्स तो है ही।
ठीक है, अस्सी नब्बे सूर्य और चंद्र ग्रहण पर मैं अभी तक जो है वो उपाय कर चुका, जो मैं सबके साथ शेयर कर, करता भी हूँ।
हाँ।
और सौ एक लोग तो मेरे भी जानकारी में ऐसे हैं जो सोलर और लूनर एक्लिप्स पे जो है ये बादाम, मिश्री और नारियल को बहते जल में डालते हैं। तो ये ऐसा एक रिचुअल है जो मेरे को बहुत साल हो गए करते करते, टू थाउजेंड सिक्स या सेवन से शुरू करा था मैंने। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जब आप कॉन्टिन्यूसली करते जाते हैं ना, मतलब मेरे को भी, मैं भी चीजें भूलता हूँ, मुझे भी रिमाइंडर सेट करने पड़ते हैं। और खास तौर पे क्या होता है कि आपको कॉन्टिन्यूम बनाना पड़ता है। तो अगर मुझे कोई चीज करनी है और चालीस हफ्ते के हिसाब से करनी है तो उसमें मुझे उतनी एनर्जी डालनी पड़ेगी, पर मुझे हमेशा रिजल्ट मिले। और एक बार क्या होता है, मेरे फादर की तबीयत गड़बड़ हुई थी, बहुत साल पुरानी बात है। तो मेरे गुरुजी नहीं, अ, मेरे को जो है लाल किताब के अंदर उपाय मिला कि अगर आपको ये सर्जरी होनी है या कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम्स हैं तो आप कुत्ते को जो है वो मीठी रोटी खिलाएं। तो मैंने बकायदा घर में तंदूर लगवा के और सौ रोटी बनवा ली कि सौ कुत्तों को खिलानी है तो पेट भर के कुत्ते खाएं, तो मतलब दो सौ चार सौ रोटियां मैंने बनवाई उसके तौर पे। तो जब ऐसा हुआ तो अब जब कुत्ता पास में आया वो रोटी को सूंघ कर चला जाए, वो छुए ही नहीं रोटी को। तो मेरे को बड़ा बुरा लगा कि मैंने कहा ऐसे कैसे हो गया कि मैं कोई काम कर रहा हूँ और कोई आए और सूंघ कर चला जाए, ये तो मेरे लिए बड़ा वो गलत है। तो मैंने फिर मेरे गुरुजी को फोन करा, गुरुजी माउंट आबू में थे उस टाइम पर। तो मैंने उन्हें फोन करा कि ऐसे ऐसे मैं वो कुत्ते को रोटी डाल रहा हूँ, वो सूंघ कर चला जाता है लेकिन खाता नहीं है। तो बोले अच्छा एक काम कर, वहाँ पर जो भी काल भैरव का मंदिर है वहाँ पर चला जा, वहाँ पे भैरव बाबा का जो वाहन है वो कुत्ता है। तो भैरव बाबा के आगे दीपक जला कि उनसे प्रार्थना कर कि वो जो है ये कुत्ता वो रोटी खा ले। तो बोले अच्छा ठीक है। तो मैंने वो गया मंदिर में, वो पूजा करी भैरव बाबा की, कुत्ता और वो जो था वो उसके आगे दीपक जलाया और फिर क्या वो ब, मुझे मतलब नए फ्रेश सौ कुत्ते मिल गए, सबने रोटी खाई, सब कुछ आराम से हुआ। तो मैं जब किसी को ये वाला एक इंसिडेंट बता रहा था, बोले जी उपाय तो बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन इतना भी क्या पीछे पड़ना कि आपने अपने गुरुजी तक को <laughs> जो है वो उसके लिए बोल दिया। मैंने कहा काम करो तो आप पूरी डेडिकेशन के साथ करो, वरना नहीं करो। हाफ हार्टेड कोई अगर काम करेंगे तो वो पकेगा नहीं। तो अगर कोई रास्ते पे चले तो वो, और मेरा रास्ता कोई सा भी अभी तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई उसके साइड इफेक्ट आ गए हो या कोई सरदर्दी आ गई हो या कोई बोले कि नहीं ये चीज गलत हो गई, कभी ऐसा नहीं हुआ।